Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. यह है test number 493 UPSC Civil Services Prelims के लिए। फोकस करेंगे बायोलॉजी के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। समय कम है, चार अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम है, हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। ऑलमोस्ट 500 टेस्ट जो है कंप्लीट होने वाले हैं, तो बहुत होते हैं 500 टेस्ट। इन सब का रिवीजन कर देना कम से कम दो तीन दिन पहले यूपीएससी के पेपर से। तो क्वेश्चन नंबर वन है, कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। जब पादप कोशिका अपनी विभाजन क्षमता खो देती है तो वह विभेदन की ओर बढ़ती है। जीवित विभेदित कोशिकाओं की पुनः विभाजन क्षमता प्राप्त करने को निर्विभेदन कहते हैं। कौन सा करेक्ट है इन दोनों में? ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, जीवों में कोशिका और ऊतक वृद्धि दर जो है सामान्यतः पूरे जीवन काल में उच्चतर दर पर टिकी नहीं रहती। जब कोशिका अपनी विभाजन क्षमता खो देती है तो वह विभेदन की ओर बढ़ जाती है। जीवित विभेदित कोशिकाएं कुछ खास परिस्थितियों में विभाजन की क्षमता पुनः प्राप्त कर सकती हैं। इस क्षमता को निर्विभेदन कहते हैं। अब देखिए, निर्विभेदिता कोशिकाओं या ऊतकों के द्वारा उत्पादित कोशिका बाद में फिर से विभाजन की क्षमता खो देती है ताकि विशिष्ट कार्यों को संपादित किया जा सके, अर्थात वह पुनर्विभेदित हो जाती है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। पौधे पर्यावरणीय प्रभाव के कारण या जीवन के विभिन्न चरणों में भिन्न पथों का अनुसरण करते हैं ताकि विभिन्न तरह की संरचनाओं का गठन कर सकें। पौधों की इस क्षमता को क्या कहते हैं? क्या कहेंगे? पर्यानुकूलन, दीप्तिकालिता, पादप वृद्धि नियामक या प्लास्टिसिटी? इसको बोलते हैं प्लास्टिसिटी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो पौधे देखिए पर्यावरणीय प्रभाव के कारण या जीवन के विभिन्न चरणों में विभिन्न पथों का अनुसरण करते हैं ताकि विभिन्न तरह की संरचनाओं का गठन कर सकें। पौधे की इस क्षमता को बोलते हैं प्लास्टिसिटी। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। इनमें से कौन सा प्लांट हार्मोन्स पादप प्रवर्धन में सर्वाधिक इस्तेमाल किया जाता है? एथिलीन, ऑक्सिन, एब्सिसिक एसिड या फिर साइटोकाइनिन? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऑक्सिन। ये सारे के सारे प्लांट हार्मोन्स हैं। तो देखिए, ऑक्सिन हार्मोन्स का प्रयोग बागवानी एवं खेती में विस्तृत रूप से किया जाता है। यह तनों की कटिंग यानी कलमों में जड़ फूटने यानी रूटिंग में हेल्प करता है और पादप प्रवर्तन में प्रवर्धन में व्यापकता से इस्तेमाल होता है। और ऑक्सिन हार्मोन्स पौधों में पुष्पन को बढ़ाता है, बढ़ाता है, बढ़ाती है, बढ़ाता है ज़्यादा सही रहेगा, होता है। तथा ये हार ये पौधों के पत्तों एवं फसलों को शुरुआती अवस्था में गिरने से बचाता है, कर देते हैं।
बचाती है कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, फलों को पकने के लिए कौन सा हार्मोन्स उत्तरदायी है? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत बार आपने देखा होगा अगर प्रैक्टिस करते होगे तो। इसका उत्तर है इथिलीन। तो एथिलीन हार्मोन्स फलों को पकाने में बहुत प्रभावी है और फलों के पकने के दौरान यह श्वसन की गति की वृद्धि करता है। अगर कुछ इस तरह का ऑप्शन में आपको एसिटिलीन मिलती है ना, एसिटिलीन, तो वो भी करेक्ट है आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले बाह्य कारकों के नाम बता दीजिए। सूर्य का प्रकाश, जल, कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता और टेम्परेचर। क्या तापमान फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया को प्रभावित कर सकता है? मान लीजिए ये जगह एक ये है, जगह एक ये है, ये ए जगह बी जगह, यहाँ का टेम्परेचर हाई है, उष्णकटिबंधीय है, यहाँ तापमान है शीतोष्ण कटिबंधीय, तो प्रभावित करेगा नहीं करेगा फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया? बिल्कुल करेगा। ताप भी है, सी ओ टू की सांद्रता भी है, जल तो है ही है, और फादर ऑफ फोटोसिंथेसिस सूर्य का प्रकाश। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? One two three four D, सभी सही हैं। तो प्रकाश संश्लेषण की दर कई कारकों से प्रभावित होती है, जो है बाह्य कारक और आंतरिक कारक दोनों। आंतरिक कारकों में देखा जाए तो पौधों की आकृति हो गई, उनकी आयु, पत्तियों का विन्यास और पर्ण मध्योतक कोशिकाएं, क्लोरोप्लास्ट में आंतरिक सी ओ टू की सांद्रता और क्या क्लोरोफिल की मात्रा भी। देखें बाह्य कारकों को तो सूर्य का प्रकाश है, जल है, टेम्परेचर है, सी ओ टू की सांद्रता। आंतरिक एवं बाह्य कारक दोनों एक समय में साथ साथ प्रभाव डालते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, इनमें से कौन से प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया द्वारा निर्मित उत्पाद हैं? कौन कौन से प्रोडक्ट हैं जो, कौन कौन से इनमें प्रोडक्ट हैं जो बनते हैं बताइए। ATP, adenosine triphosphate, nitrogen, NADPH और ऑक्सीजन। देखिए चौथा तो बनेगा बनेगा तो सबको पता है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान पौधे वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर, भूमि से जल लेकर ऑक्सीजन का निर्माण करते हैं। लेकिन ये खाना भी तो बनाते हैं ना अपना एटीपी, तो एक और चार है क्या ऑप्शन में? एक और चार तो नहीं है ऑप्शन में, क्योंकि इसका उत्तर एक चीज़ और सही हो जाएगा इसमें, एन ए डी पी एच, मतलब N A D P H one three four. Nitrogen तो पौधे खुद ग्रहण करते हैं ना, वायुमंडल के नाइट्रोजन को ग्रहण करके नाइट्रेट में बदलते हैं पौधे, तो तो सेकंड को एलिमिनेट करके क्या अपना आंसर मिल जाता? नहीं मिल पाता, एक ही कटता केवल, मतलब पचहत्तर प्रतिशत परेशानी बचती है आपके पास, पच्चीस प्रतिशत सॉल्व होती केवल। इसका आंसर फिलहाल सी हो जाएगा, one three four, one three four, one three four. तो प्रकाश संश्लेषण देखिए, हाँ वन थ्री फोर है, लेकिन ये थोड़ी sorry for this printing mistake है, सी होगा यहाँ पर। तो देखिए प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया द्वारा निर्मित उत्पाद हैं ऑक्सीजन, एटीपी और एनएडीपीएच। इसमें से ऑक्सीजन क्लोरोप्लास्ट के बाहर जो है वितरित, विसरित होती है, जबकि एटीपी तथा एनएडीपीएच का उपयोग आहार अथवा शर्करा को संश्लेषित करने वाली प्रक्रिया में होता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया सर्वाधिक मात्रा में संपन्न होगी? तो कौन सा वो प्रकाश है जो सबसे अच्छा है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए? एक तो लाल प्रकाश होना चाहिए, तो लाल जहाँ पर होगा वो छोटो छोड़ो उसको, हरा तो नहीं हो पाएगा, नीला लाल कर देते हैं, सबसे ज़्यादा नीला उसके बाद लाल। तो देखिए पौधों में नीले एवं लाल प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की दर जो है वो अधिकतम होती है। फिर प्रिंटिंग मिस्टेक तो नहीं हो गया? डी था ना इस बार, तो आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। पौधों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कहाँ संपन्न होती है? बड़ा बेसिक सा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट सा। क्लोरोप्लास्ट में। कहाँ पर? ये माइटोकॉन्ड्रिया मत लगा देना, ऊर्जा का पावर हाउस है ये। तो देखिए पौधों के हरे भाग जिसे क्लोरोफिल कहते हैं में क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, जहाँ प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया संपन्न होती है। क्लोरोप्लास्ट पत्तियों में पाई जाने वाली मेसोफिल कोशिकाओं में अत्यधिक मात्रा में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर और बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधों के प्रत्येक हरे भाग में होती है और पौधों द्वारा उत्सर्जित ऑक्सीजन सी ओ टू से प्राप्त होती है और पौधों में पाया जाने वाला ग्लूकोज स्टार्च के रूप में संचित होता है। बिल्कुल करेक्ट है पहला वाला स्टेटमेंट, बिल्कुल करेक्ट है तीसरा वाला स्टेटमेंट, लेकिन दूसरा वाला है इनकरेक्ट, क्योंकि जो पौधों द्वारा उत्सर्जित ऑक्सीजन होती है ना, जो फोटोसिंथेसिस के थ्रू वो बनाते हैं, वो जल से आती है, जल से, ऑक्सीजन से नहीं आती। तो करिए एलिमिनेट दूसरे को, इसका आंसर आपको मिलेगा बिल्कुल। ब्लंडर हो गया फिर से, मतलब ऑप्शन में इसका आंसर केवल एक और तीन है। कौन सा लगाएं इसको? चलिए एक और तीन है, कोई सा भी कर दीजिए इसको, तो इसका डी होना चाहिए, डी कर देते हैं हम, डी मान बैठे हैं इसके, डी लगाएंगे हम, एक और तीन, एक और तीन डी लगाएंगे हम इसका। तो देखिए अब पढ़िए खाली, इन पे ऑप्शन, इन पे ध्यान मत देना। चलिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधों में हरी पत्तियों के साथ साथ अन्य सभी हरे भागों में संपादित होती है। एक नाम है Julius von Sachs. Julius von Sachs ने बताया कि पौधों के हरे भागों में ग्लूकोज बनता है और ग्लूकोज प्रायः स्टार्च के रूप में संचित रहता है। देखिए हरे पौधों में, हरे पौधों के द्वारा उत्सर्जित जो ऑक्सीजन होती है, जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान वो निर्मित करते हैं, वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर, भूमि से जल लेकर, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, तो वो जल से आती है, जल से जो नीचे से जल ग्रहण करते हैं ना भूमि से, उससे आती है वो, कार्बन डाइऑक्साइड से नहीं।
एच टू ओ होता है ना, उसी से जो है ओ टू बनता है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए, निम्नलिखित में से ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? अब यूपीएससी इसको सीधे सीधे तो पूछेगा नहीं, लेकिन एक बनाया है क्वेश्चन, इसको पता होना चाहिए आपको। स्टेटमेंट बनाकर भले पूछ सकता है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान पौधे जो है एटीपी और एनएडीपी का निर्माण करते हैं, और ऑक्सीजन की खोज जो है इनसे इसने की थी। इनमें से किसने की थी वैसे? जोसेफ प्रिस्टले ने की थी। किसने की थी? Joseph Priestley. Option number A है इसका आंसर। लेकिन ये दूसरे एग्जाम का तो फेवरेट प्रश्न हो गया ना, इस तरह के प्रश्न पूछ लेते हैं। तो जोसेफ प्रिस्टले ने सत्रह सौ चौहत्तर में ऑक्सीजन की खोज की थी और प्रिस्टले ने अपने बहुत से प्रयोगों के द्वारा सिद्ध किया कि पौधों एवं जंतुओं के जीवन में हवा की अनिवार्यता, हवा की अनिवार्य भूमिका क्या है। तो देखिए ये कितने दस प्रश्न थे, अच्छे से इसका रिवीजन कर लेना बायोलॉजी के। धन्यवाद। और गलतियों के लिए सॉरी है, प्रिंटिंग मिस्टेक कुछ ज़्यादा ही हो गई इसमें। चलिए।